जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएँगे चिन्हों का जोड़ घटाव एवं गुणा भाग किस प्रकार से होता है। ठीक है, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक, एकदम आसान तरीके से आज आप लोग को समझ में आ जाएगा कि चिन्हों का जोड़ घटाव गुणा भाग किस प्रकार से किया जाता है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम आप लोग को बता देते हैं चिन्हों का जोड़ घटाव एवं गुणा भाग किस प्रकार से हम लोग करते हैं। चिन्हों का जोड़ आप लोग समझ लीजिए, ठीक है, चिन्ह जब आपस में मिलते हैं तो किस प्रकार से हम उसको हल करते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिएगा सबसे पहले एक चीज़ आप यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, जब भी आपको plus और plus दिखाई दे, ठीक है, तो ये हमेशा plus होता है। ठीक है, उसके बाद से यहाँ पर देखिएगा जब भी आपको minus plus और minus दिखाई दे तो हमेशा minus होगा। ठीक है, अभी हम इसको आपको एक कंडीशन बताएँगे जिसको आप नोट डाउन करके लिखिएगा। ठीक है, minus और minus हमेशा क्या होगा, plus होगा। इसमें देखिए ये जो बीच वाला है इसमें एक कंडीशन है। ठीक है, plus और minus minus तो होता है लेकिन चिन्ह हमेशा बड़े वाली संख्या का आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे एक नोट डाउन करके लिख लीजिएगा कि plus और minus तो हमेशा minus होता है लेकिन क्या होगा, चिन्ह बड़ी वाली संख्या का आएगा, चिन्ह बड़ी संख्या का लगेगा। ठीक है, चिन्ह बड़ी संख्या का लगेगा। plus और minus minus तो होता है लेकिन चिन्ह बड़ी संख्या का लगेगा, लेकिन plus और plus हमेशा plus होता है, minus और minus हमेशा plus होता है। लेकिन जब plus और minus की बात आएगी तो यहाँ पे minus तो होता है लेकिन चिन्ह बड़ी वाली संख्या का लगेगा। ठीक है, तो अब इस प्रकार का हम आपको एग्जाम्पल से समझाते हैं ताकि आप लोग को एकदम आसान तरीके से समझ में आ जाए। तो सबसे पहले हमने कहा plus और plus हमेशा जुड़ता है और चिन्ह हमेशा plus का आएगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए यहाँ plus का छः है और यहाँ plus का तीन है, तो यहाँ हमेशा क्या होगा, plus में होगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए छः और तीन को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो नौ के आगे यहाँ plus लिखिए या नहीं लिखिए, लेकिन यहाँ पे plus होता है। किसी पॉजिटिव संख्या के आगे plus लिखना उचित नहीं होता है क्योंकि उसके सामने ऑलरेडी plus होता है, तो इसको हम लोग नौ लिख सकते हैं। ठीक है, इतना आप लोग समझ गए कि plus और plus हमेशा जुड़ता है। उसके बाद एक एग्जाम्पल हम और आपको लेकर देते हैं, उसके बाद से हम अगले एग्जाम्पल पे चलेंगे, अगले वाले टर्म्स एंड कंडीशन पे। ठीक है, अगले रूल पर। तो यहाँ देखिए जैसे कि plus plus हमेशा जुड़ता है, तो यहाँ पे plus पाँच और plus पाँच, ये क्या होगा, हमेशा जुटेगा और चिन्ह plus का आएगा, तो यहाँ पे plus का दस हो जाएगा, पाँच पाँच दस होता है। ठीक है, तो यहाँ पे चिन्ह plus का लिखिए या ना लिखिए, लेकिन plus हमेशा होता है, तो यहाँ दस जो होगा आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से हम आपको ये बताते हैं plus और minus हमेशा minus होगा, हमेशा तो नहीं होगा, लेकिन इसमें चिन्ह बड़ी वाली संख्या का होगा। तो देखिएगा दूसरा रूल कहता है plus और minus minus होता है लेकिन चिन्ह बड़े वाली संख्या का आता है। तो यहाँ पर देखिए plus का दस है, minus का तीन है, तो यहाँ पर क्या होगा, minus नहीं होगा क्योंकि चिन्ह कौन सी संख्या का बड़ा है, दस का। तो दस में चिन्ह देखिए plus का है, तो यहाँ पर दस में से तीन चला जाएगा, तो यहाँ पे plus का सात आ जाएगा। ठीक है, ये होगा आपका आंसर। अब बात करते हैं हम लोग कि यहाँ plus और minus minus होता है, तो यहाँ पर ये minus किस तरह से होता है, इसको भी एक एग्जांपल में समझिए। minus कब होगा, जब यहाँ पे आपको कहेगा कि minus का दस plus का तीन। ठीक है, अब देखिए ये क्या होगा, यह देखिए जोड़ है लेकिन यहाँ पे plus और minus, यहाँ पे minus दस है, यहाँ plus तीन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सीधे आप जोड़ की बात थी, इसमें से जोड़ या घटा सकते हैं। तो जैसे यहाँ plus का दस है तो इसमें तीन को घटा लीजिए तो कितना हो जाएगा, सात, सात हो जाएगा। लेकिन चिन्ह जो होगा बड़ी वाली संख्या का आएगा, यानी बड़ी वाली संख्या दस है तो दस के आगे माइनस है तो यहाँ माइनस आएगा, यानी कि इसका माइनस सात आंसर आएगा। हम कहना क्या चाह रहे हैं एक बार और समझिएगा। एक एग्जाम्पल जैसे कि यहाँ पे हम और देते हैं, जैसे कि आपसे हमने कहा कि plus और माइनस माइनस होगा, लेकिन माइनस कब होगा, देखिए इसमें माइनस प्लस और माइनस को माइनस नहीं कहा जा सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें बड़ी वाली संख्या को देख करके चिन्ह लगाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे प्लस का दस था और माइनस का तीन था, यहाँ प्लस का सात आंसर आया, घट गया। यहाँ माइनस दस और प्लस तीन है, लेकिन यहाँ पर घटाएंगे तो माइनस सात बचेगा, लेकिन चिन्ह माइनस वाली संख्या का आएगा, ठीक है, तो माइनस सात आ गया। इस तरह से जैसे कि कहें माइनस बारह प्लस का पाँच, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ चिन्ह देखेंगे, चिन्ह बड़ी किसकी है, पहले आप नॉर्मली घटाइए इसको, प्लस माइनस में से क्या होगा, माइनस होगा, तो आप इसको घटाइए, बारह में से पाँच जाएगा सात, लेकिन चिन्ह बड़ी वाली संख्या का आएगा, तो यहाँ माइनस का बारह है तो बारह में माइनस है, तो यानी चिन्ह बड़ी वाली संख्या कौन सी है, बारह, बारह का चिन्ह क्या है, माइनस, तो यहाँ पे माइनस का सात आंसर आ जाएगा। हमारे कहने का अर्थ है, दूसरा नियम कहता है प्लस और माइनस हमेशा माइनस होगा, यानी कि प्लस और माइनस जब भी दो संख्या हम दिखेंगे तो माइनस होगा, लेकिन चिन्ह बड़ी वाली संख्या का आएगा। जैसे कि यहाँ प्लस और माइनस माइनस हुआ, बारह में से पाँच गया सात आया, लेकिन चिन्ह बड़ी वाली संख्या का आया यानी कि बारह का आया, तो यहाँ पे माइनस सात हो गया। इस तरह से आपका दूसरा रूल क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं तीसरे नियम की, चलिए देखते हैं उसको भी कि माइनस और माइनस हमेशा प्लस होगा, लेकिन वो किस प्रकार से होगा। तो देखिए हमने आपको दूसरे रूल में बताया कि जो भी नियम लगता है बड़े और छोटे का इसी में लगता है कि प्लस और माइनस हमेशा माइनस होता है, लेकिन चिन्ह बड़ी वाली संख्या का लगता है। ये आप लोग का डाउट क्लियर हो गया। अब आते हैं तीसरे नियम पर, माइनस और माइनस हमेशा प्लस होता है, तो यहाँ पर देखिए माइनस का तीन माइनस का सात जो होगा ये हमेशा जुटेगा, यानी कि माइनस और तीन माइनस सात जोड़ करके हमेशा यहाँ पे क्या बनेगा, प्लस का दस बन जाएगा, ठीक है। जब भी आपको दो माइनस की संख्याएं दिखे तो आपस में जुड़ती हैं और चिन्ह प्लस का आता है, ठीक है। तो यहाँ माइनस तीन माइनस सात को जोड़ के प्लस का दस लिखेंगे, ठीक है। इसी प्रकार से एक और एग्जाम्पल बताते हैं, जैसे कि यहाँ पे माइनस सॉरी यहाँ पे आपका क्या रहेगा, माइनस का सात, ठीक है, माइनस का तीन, नहीं कुछ और ले लेते हैं ताकि आप लोग को, जैसे कि यहाँ पे माइनस का सात माइनस छः ले लेते हैं, ठीक है। तो ये हमेशा जुटेगा लेकिन चिन्ह प्लस का आएगा, तो यहाँ पे सात छः तेरह हो जाएगा, प्लस का तेरह आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार से एक और हम लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे कहें कि प्लस का सॉरी माइनस का पाँच माइनस का नौ, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस माइनस हमेशा जुटेगा लेकिन चिन्ह प्लस का आएगा, प्लस का चौदह हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग चिन्हों का जोड़ एवं घटाव करते हैं। I hope कि आप लोग को चिन्हों का जोड़ घटाव समझ में आ गया होगा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यह बीच वाला दूसरा नियम है, प्लस और माइनस हमेशा माइनस होता है लेकिन चिन्ह बड़ी वाली संख्या का आता है। बाकी ये दोनों प्लस और प्लस हमेशा प्लस होगा, माइनस और माइनस हमेशा प्लस होगा, ये आप लोग याद रखिएगा। इतने से ही आप लोग को समझ में आ जाएगा जोड़ एवं घटाव करना, ठीक है। I hope कि आप लोग को वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।